हालेलुया, प्रेज the Lord. प्रभु आप सबको आशीष दे। मेरे प्रियो, आप सभी के सामने मैं लेकर आ गया हूँ एक वचन, और ये वचन मेरे प्रियो आपके जीवन में आशीष के दरवाजे को खोलेगा। हम देखते हैं सभोपदेशक बारह अध्याय के जब हम उसके चौदह पद को देखेंगे तो यहाँ पास परमेश्वर का वचन हमसे कहता है, क्योंकि परमेश्वर सब कामों और सब गुप्त बातों का, चाहे वे भली हो या बुरी, न्याय करेगा। मेरे प्रियो, हमें परमेश्वर से प्रार्थना करना है कि हे प्रभु, पवित्र आत्मा के द्वारा मेरी सहायता कर कि मैं तेरे वचन पे चल सकूं। मेरे प्रियो, बहुत से भाई बहन लोग क्या करते हैं कि घर में वो बातें को छिपाते हैं, लेकिन बाहर वो जाकर बीड़ी, सिगरेट, दारू, गुटखा और भी बुरे काम वह करते हैं। वह अपने मनुष्यों से बातें छिपा सकते हैं, लेकिन परमेश्वर के सामने हर एक बातें बेपर्दा है, क्योंकि आप जहाँ जहाँ जाएंगे परमेश्वर यहोवा आपके संग संग रहता है। इसलिए हम सतर्क रहें कि हम अपने जीवन से क्या कार्य कर रहे हैं। अगर ऐसा कार्य अपने जीवन से हम कर रहे हैं जो, जो परमेश्वर के विरुद्ध में है, उन बातों को हमें अपने जीवन से निकालना है, क्योंकि परमेश्वर का वचन हमसे कहता है परमेश्वर सब कामों का, सब कामों का न्याय करेगा। परमेश्वर सब कामों का और सब गुप्त बातों का, चाहे वे भली भली हो या बुरी न्याय, बुरी हो, न्याय करेगा। मेरे प्रियो, जब यीशु मसीह का बादलों पर आगमन होगा, ये सब पलकें झपकते ही हो, होगी, आकाश की शक्तियां हिलाई जाएंगी, तुरही फूकी जाएगी और यीशु मसीह अपने अपने स्वर्गदूतों के साथ, लाखों करोड़ों स्वर्गदूतों के साथ बादलों पर आएगा। हालेलुया। हर एक आंख उससे देखेगी और जो उसके वचन पे चल रहे, जो उसकी आज्ञाओं पे चल रहे हैं, वह अपने दूतों को निमित्त आज्ञा देगा कि पृथ्वी के इस छोर से उस छोर तक चुने हुओं को इकट्ठा कर, और वह सब चुने हुओं को इकट्ठा करेगा। अब जो उस चुने हुए में नहीं है वो सब इस पृथ्वी पर छूट जाएंगे मेरे प्रियो। और ये सब कितने टाइम में होगा? ये सब केवल पलक झपकते ही होगा। जितना टाइम आपको पलक झपकते हो लगता है, उतनी ही टाइम में ये सब बातें पूरी हो जाएंगी। इसलिए मेरे प्रियो, यीशु मसीह जल्द आने वाला है। दुनिया भर में जो बातें घट रही है, जो हो रही है, वो सब बातें उसके आने का एक चिन्ह है। इसलिए हम उसके वचन पे चलने वाले हो जाएं, हम उसकी आज्ञाओं पे चलने वाले हो जाएं। परमेश्वर हमारे जीवन में आश्चर्य क्रम करने के लिए तैयार है। केवल हम विश्वास करें और अपने जीवन में हम आश्चर्य क्रम हम देखेंगे। हालेलुया। यहाँ कहता है तेरा पर सब कुछ सुना गया, सब कुछ सुना गया। अंत की बात यह है कि परमेश्वर का भय मान और उसकी आज्ञाओं का पालन कर, क्योंकि मनुष्य का संपूर्ण कर्तव्य यही है। मनुष्य का संपूर्ण कर्तव्य क्या है मेरे प्रियो? कि हमें परमेश्वर के वचन पे चलना है, उसकी आज्ञाओं पे चलना है। जब हम उसकी वचन पे चलेंगे, जब उसकी आज्ञाओं पे चलेंगे तो हमारे लिए स्वर्ग के रास्ता खुला है। साथ में हम स्वर्ग में आशीष पाएंगे, साथ में हम इस पृथ्वी पर भी हमारे लिए सब कुछ पूरा करके परमेश्वर देगा। जब हम इस वचन के अनुसार चलेंगे तो इस संसार में रहते हुए जो भी वस्तुएं आपको जीवन यापन करने के लिए चाहिए, परमेश्वर समय समय पर वो आशीषें आपके जीवन में देते रहेगा। इसलिए हम सतर्क रहें कि हम अपने आप को ऐसा लायक न बनाएं कि हम नरक में डाले जाएं, बल्कि हम अपने आप को ऐसा लायक बनाएं कि हम स्वर्ग राज्य में हम सहभागिता को प्राप्त कर सके। अगर हमारे जीवन में ऐसे कोई चीज़ें पाई जाए जो परमेश्वर के वचन के खिलाफ है, उन बातों को हमें अपने जीवन से निकालना है, अपने मन से निकालना है और हमें प्रभु के पास तक उस पाप की क्षमा प्रभु से मांगना है और दोबारा ना करने का उससे वादा करते हुए उसके वचनों पे चलकर हमें आशीष को प्राप्त करना है। पिता, इन सारे भाई बहनों को तेरे हाथों में सौंपते हैं, जो वचन सुने हैं पिता, ये वचन के द्वारा पिता ये आशीष प्राप्त करने वाले हो जाए। केवल वचन सुनने वाले नहीं बल्कि वचनों पे चलने वाले हो जाए पिता। हाँ प्रभु जी, इनका, इनके अंदर पिता ऐसी कोई बातें पाई जो तेरे विरुद्ध में है पिता, उन बातों को इनके जीवन से हम निकलने की घोषणा करते हैं। पवित्र आत्मा इनकी सहायता कर कि ये तेरे वचनों पे चल सके, वचनों पे पालन कर सके और ये प्रार्थना जहाँ भी चले पिता वहाँ उद्धार का कारण ठहरने पाए। हर एक व्यक्ति घुटनों पे आकर वो तुझको जीवन का उद्धार करता स्वीकार करने वाले हो जाए, अपने मुंह से अंगीकार करने वाले हो जाए और कहने वाले हो जाए कि यीशु हे प्रभु है। प्रभु जी ऐसा चमत्कार तो उनके जीवन में करने जा रहा है। हम इस बात के लिए धन्यवाद करते हैं। हर एक बातों में हम तेरे नाम की महिमा करते पिता। हर एक घुटना तेरे सामने टिकने पाए, हर एक मुंह अंगीकार करने वाले हो जाए, हर एक व्यक्ति तेरे वचनों पे चलने वाले हो जाए पिता। प्रभु जी ये वचन जहां भी चले पिता, जो भाई बहन सुने हो देखे पिता, ये वचन इनके जीवन में तीस गुना, साठ गुना, सौ गुना फलवंत होने पाए पिता। यही हम प्रार्थना करते हैं। जो चिंताएं हैं पिता यीशु के नाम में दूर हो जाए, बंधन टूट जाए, बंद रास्ते नाम से खुलने पाए। तो वैसा आशीष इनके जीवन दे दिया, धन्यवाद। प्रार्थना सुना, धन्यवाद। यीशु के नाम पर मांगते हैं, सुन दिया ग्रहण कर, आमीन, आमीन और आमीन। हालेलुया। हम उसके वचन पे चलने वाले हो जाए, हम उसकी आज्ञाओं पे चलने वाले हो जाए। हमारे लिए परमेश्वर आशीष से रखा है। वीडियो को लाइक कमेंट शेयर कीजिए ताकि और भाई बहन लोग यीशु मसीह को जान सके। God bless you.